हेलो दोस्तों रितु किचन में आपका स्वागत है आज हम नारील की बर्फी बनाएंगे जिसके समागरी इस परकार है यह धाइसोग्राम खोया है जिसे हमने तोड़ लिया है यह डेड़ कटोरी गोले का बुरादा है यह बदाम और फिस्ता है जिने हमने बारी कलंबाई में पाउडर यह देशी गी है पैन हमारा गरम हो चुका है अब आधे को भूनेंगे इसका फोड़ा कलर चेंज हो जाएगा तब तक हम इसे भूनते रहेंगे देखे गोलेगा कलर चेंज हो चुका है इसे हमने भून लिया अच्छी तरह है ग्यास को बंद करेंगे और इसे नि बुरादे को हमने निकाल लिया इसमें डोंगे में पैन गरम हो चुका है इसमें कोया डालेंगे और खोई को चलाते रहेंगे खोई की जगे आप दूद भी डाल सकते हैं इसमें दूद का कोया बना सकते हैं इसमें आदा चम मच बड़ा आदा चम इलाइची पावडर डालेंगे अगर आपको इलाइची फ्लेवर पसंद हो तो आप डाल सकते हैं अब इसमें बूरा भी डाल ये गोले का बुरादा भी डाल देंगे चलाएंगे इस एची तरह पूरा भी डाल देंगे मेठा अपने हिसाप से रख सकते हैं देखिए गोला और खोया आपस में मिल चुके हमारे और अच्छी तरह हमने इनको भूम लिया हैं अब गैस को बंद करेंगे और थोड़ा इसको ठंडा होने देंगे एक पलेट लेंगे इसमें देशी ही डालेंगे एक चम्मच एक चम्मच से भी गंग फैला लेंगे इसको कि इसमें टालेंगे इसको इसको फैला लेंगे अच्छी तरह इस तरीके से इस तरीके से हम ने इसको दबा दिया है इसमें पिस्ता और बजाम डालेंगे इस तरीके से दबा देंगे इनको नारिय बर्फी को हमने जमा दिया है इसमें हम चपको से कट लगा देंगे इस तरीके से हमने कट लगा दिया इसमें इसको जमाएंगे हम एक घंटा देखिए एक घंटा हो गया है नारियल की बर्फी बनके तयार है हमारी इसको हम निकालेंगे इस तरीके से देखिए नारियल की बर्फी बनके तयार है हमारी अगर आपको मेरी रेसिबी पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल का बटन दबाएं, थैंक्यो